हेलो एवरीवन, आज की इस ऑनलाइन लेक्चर क्लास में हम लोग सीक्वेंस ऑफ सेंटेंसेस के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो ट्रांसलेशन का ही एक सेक्शन है। ट्रांसलेशन के सेक्शन में मैंने लास्ट एपिसोड जो है कंडीशनल सेंटेंसेस का पढ़ाया था, जिसमें सेंटेंस में कंडीशन दी होती है, उसी के अकॉर्डिंग आपको उसको ट्रांसलेट करना होता है। आज हम लोग जो सीक्वेंस पढ़ रहे हैं वो कुछ इस तरह से है कि आपको यहाँ पे सीक्वेंस के मिलेंगे सेंटेंसेस के, और उसके अकॉर्डिंग कैसे आप उसे ट्रांसलेट करोगे इस चीज़ को हम लोग सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि क्या है सीक्वेंस ऑफ सेंटेंसेस और कैसे इसे ट्रांसलेट करना है। grammar में जैसे कि मैंने पहले ही बताया है, बहुत से टाइप के सेंटेंसेस होते हैं जिन्हें आप ट्रांसलेट करना सीखना होता है आपको। बहुत से टाइप के रूल्स होते हैं जिन्हें आपको ध्यान रखना होता है। तो उसी कड़ी में सीक्वेंस ऑफ सेंटेंसेस का एक हिस्सा है। आप इसे बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। पहले सीक्वेंस ऑफ सेंटेंस समझते हैं क्या है। सीक्वेंस ऑफ सेंटेंसेस का मतलब ये है कि एक के बाद एक वाक्य, जो पहले वाक्य के साथ जो दूसरा हुआ जुड़ा हुआ हो या फिर दूसरे के साथ में कोई तीसरा भी जुड़ा हो, इस प्रकार के जो सेंटेंसेस होते हैं वो सीक्वेंस कहलाते हैं और सीक्वेंस ऑफ सेंटेंसेस कहलाते हैं। लेकिन अब टेंस में यहाँ एक वर्ड यूज किया गया है टेंस। तो सीक्वेंस ऑफ टेंस जब कहते हैं तो टेंस का मतलब यहाँ पे हो जाता है उसके काल में परिवर्तन भी होता है। कई बार ऐसा होता है कि एक सेंटेंस सीधे सीधे चल रहा है जिसमें आधा सेंटेंस हो सकता है पास्ट में हो और आधा सेंटेंस हो सकता है फ्यूचर में हो। मे बी पॉसिबिलिटी कि शुरू में फ्यूचर हो, बाद में पास्ट हो। ऐसे दो सेंटेंस होंगे या दो से अधिक होंगे जिनके अलग-अलग टेंसेज होंगे। तो उस कंडीशन में आप कैसे उसे ट्रांसलेट करोगे ये चीज़ समझनी है। यहाँ टेंस का मतलब ये मत समझिए कि आप अंग्रेजी के ही सेंटेंस को देख रहे हैं। यहाँ टेंस का मतलब ये है कि जो लाइन आप बोल रहे हो हिंदी में, उस लाइन को कैसे ट्रांसलेट करोगे। जैसे आपने कंडीशनल वाले में एक चीज़ पढ़ी थी कि यदि वह मेरे पास आएगा तो मैं उसे पढ़ाऊँगा। तो देखिए, यदि वह मेरे पास आएगा फ्यूचर है वो तो मैं उसे पढ़ाऊँगा, दोनों ही फ्यूचर है। तो ये भी उस टाइप के होते हैं, लेकिन वो कंडीशनल बेस्ड था। ऐसे सेंटेंस सोच लीजिए कि आप ऐसे कह सको इस तरीके से कि यदि वह मेरी बात सुनता तो आज बच जाता। तो देखिए, सुनता पास्ट की कह रहे हैं, आज बच जाता प्रेजेंट की कह रहे हैं। तो ऐसे दो अलग-अलग जब टेंसेस होते हैं तो उनको हम सीक्वेंस ऑफ टेंस कहते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे कुछ मिलने वाली है। सेंटेंस में ऐसा ही कुछ दिया होगा और बहुत अच्छे समझने के लिए आप दिमाग में ये चीज़ फीड कर लें कि आपने जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट का अगर हिस्सा पढ़ रखा है तो उसी पे बेस्ड ये पूरी तरह से सेंटेंसेस होने वाले हैं। तो ऐसे ही सेंटेंसेस होते हैं। चलिए समझते हैं कि क्या चीज़ें कैसे आपको मिलने वाली हैं। सपोज एक एग्जाम्पल में सेंटेंस में ऐसे लिखा हुआ है, सेंटेंस लिखा हुआ कि सीता कहती है कि वह पत्र लिख रही है। ध्यान से चीज़ देखिएगा, ट्रांसलेट करना बहुत आसान हो जाएगा। उन्हीं चीज़ों को हम फोकस करेंगे जो इसमें ट्रांसलेशन में टेंस दिया हुआ है। सेंटेंस कह रहा है कि सीता कहती है कि वह पत्र लिख रही है। ध्यान से देखेंगे तो की से दोनों वाक्य को जोड़ा गया है। शुरुआत में कह रहे हैं सीता कहती है कि, अब फिर उसके बाद कह रहे हैं वह पत्र लिख रही है।
तो दो वाक्य अलग अलग हैं और दोनों में ही प्रेजेंट टेंस है। ध्यान से देखिए, सीता कहती है, ताती वाला सेंटेंस है और है साथ में जुड़ा है तो प्रेजेंट हो गया, और लास्ट में भी रही है, रहा है, रहे हो टाइप के सेंटेंस जब होते हैं तो प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूस होता है। तो ये दो वाक्य हैं इसमें, तो दोनों ही वाक्य एक साथ जुड़े हुए हैं। पहले वाले वाक्य को हम लोग प्रिंसिपल क्लॉज कहते हैं और दूसरे वाले को हम लोग सब ऑर्डिनेट क्लॉज कहते हैं। जो भी वर्ड मैं बोल रहा हूँ कि सब ऑर्डिनेट क्लॉज कहते हैं, प्रिंसिपल क्लॉज कहते हैं, इसे आप जितनी बार सुनेंगे चीज़ें अपने आप आपको और क्लियर होती जाएंगी। कई बार आपको कन्फ्यूज़न सिर्फ इस बात से होता है कि रूल्स में या कहीं बुक्स में इस तरह से लिखा रहता है कि प्रिंसिपल क्लॉज के अकॉर्डिंग चलेंगे, सबऑर्डिनेट क्लॉज के अकॉर्डिंग चलेंगे, तो कन्फ्यूज़न हो जाता है समझने में कि आखिरकार रूल एग्जैक्टली क्या है। तो यहाँ पर आप ऐसे समझ लीजिए इस चीज़ को, आसान हो जाएगा। जो ये शुरू का वाक्य लिखा है ये कहलाता है प्रिंसिपल क्लॉज, यानी पहला मुख्य वाक्य, और उसके बाद इस पर जो डिपेंड होकर चल रहा है वो कहलाता है उपवाक्य, सब ऑर्डिनेट क्लॉज, यानी उसका दूसरा सेंटेंस है, टेंस है इसमें दिया हुआ वाक्य। तो इस तरीके की चीज़। अब जब हमें इसे ट्रांसलेट करना है तो बड़ा ईजी सा वे है, जो आपने डायरेक्ट इनडायरेक्ट में पढ़ा हुआ है उसी तरीके को आप फॉलो करते हुए चलेंगे तो आपको बहुत आसान सा लगेगा ये। जैसे सीता कहती है, आप इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट देख रहे हैं तो प्रेजेंट इंडेफिनिट की तरह ट्रांसलेट भी करेंगे। जैसे सीता के लिए सीता यूज़ कर दिया, और जब ताती वाला सेंटेंस होता है, प्रेजेंट का इंडेफिनिट होता है, तो सब्जेक्ट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगा दिया जाता है, बस इतना करते हैं हम लोग। तो यहाँ भी लिखेंगे सीता सेज, और फिर दैट का यूज़ करेंगे इस कंजंक्शन के लिए, की के लिए। फिर बाद वाले सेंटेंस को वैसे वैसे लिख देंगे, वह पत्र लिख रही है, तो she is writing a letter, यहाँ पे इस तरह सेंटेंस हम लिख देंगे। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। क्या क्या चीज़ ध्यान रखनी, बहुत ध्यान समझिएगा क्योंकि ये आपको बहुत काम आने वाला है और ऐसे सेंटेंसेस कई बार आपको कंफ्यूज करेंगे। आप जो चीज़ देख रहे हो, जैसे आप इसे ट्रांसलेट कर रहे हो ऐसे बहुत आसान है, लेकिन कई बार क्या होगा कि सेंटेंस में थोड़ा सा एक लेवल हाई कर दिया जाएगा और आपको ये टफ लगने लगा कि सेंटेंस अब कैसे ट्रांसलेट होना है। तो ध्यान आपको ये रखना है कि जब भी आप ये टॉपिक अगर पढ़ रहे हैं, इसको ट्रांसलेट सीख, सीख रहे हैं ट्रांसलेशन इसका, तो इसके पहले आप डायरेक्ट इनडायरेक्ट के सारे टॉपिक ज़रूर क्लियर रखें। अगर आप उसे क्लियर रखेंगे तो ये हिस्सा आपको समझना बहुत आसान हो जाएगा। काफ़ी चीज़ें आपको यहाँ पर रूल्स उससे पता रहेंगे, तो आपके साथ जो ग्रामेटिकल मिस्टेक्स होती हैं जब भी आप ट्रांसलेट करते हो वो चीज़ें नहीं होंगी, उसे आप शॉर्ट आउट कर पाओगे। क्योंकि इसलिए मैं ये बता रहा हूँ, जैसे यहाँ पे दैट का यूज़ किया गया तो हर बार दैट नहीं यूज़ होगा, कई जगह पे की की अंग्रेजी कॉमा लगाई जाएगी, कई बार की की अंग्रेजी टू लगाई जाएगी, तो ऐसे बहुत से चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं। वो चेंजेस सारे के सारे बेस्ड हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट सेक्शन पर ही, तो इसलिए डायरेक्ट इनडायरेक्ट अगर सेक्शन आपने पढ़ा हुआ है तो बहुत ईजी हो जाएगा ये। तो चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। आप सेंटेंस है सीता कहती है कि वह पत्र लिख रही थी। अब जरा ध्यान से देखिए, यहाँ पे थी है, पहले वाले में है था, तो सीक्वेंस ऑफ सेंटेंस शुरू हो गया, सीक्वेंस ऑफ टेंस, कि पहले वाले में प्रेजेंट है और दूसरे वाले में पास्ट है, तो सीक्वेंस बदल रहा है, इस तरह से होगा। तो सेंटेंस में भी कुछ नया नहीं है। आपने अगर डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़ा है तो पता होना चाहिए कि यहाँ पर इसके पहले जो होता है अगर प्रेजेंट टेंस है इसके पहले, यानी जो प्रिंसिपल क्लॉज होता है, और या फिर फ्यूचर टेंस है, तो बाद वाला जो सेंटेंस होता है उस पर इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। लेकिन अगर ये पास्ट में होता तो इस पर इफेक्ट पड़ता। फिलहाल तो यहाँ ऐसा नहीं है, इसलिए इस पर इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इसलिए अभी इस, इस तरह से समझते हैं। आगे कुछ सेंटेंसेस के बाद में भी आप देखेंगे कि जब यहाँ पे पास्ट सेक्शन आएगा तो इस पर ये इफेक्ट पड़ने लगेगा, तो क्या इफेक्ट होगा उसे मैं अभी आगे बताता हूँ। तो आप यहाँ पे सुने कि इस तरह पे सेंटेंस है यहाँ पे कि सीता सेज, इतना सेंटेंस तो वैसे ट्रांसलेट हो जाएगा, उसके बाद दैट लगाएंगे की की जगह और फिर पूरा सेंटेंस वैसे ट्रांसलेट कर देंगे कि वह पत्र लिख रही थी। तो she was, she एक वचन है, उसके साथ वॉज लगाएंगे, वर लगता नहीं है। आईएनजी वाले में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी लगाया जाता है सेंटेंस में, रहा रही वाले के लिए आईएनजी लगाया जाता है, और उसके बाद अ लेटर जो ऑब्जेक्ट है वो लास्ट में लिख देंगे। तो इस तरह से सेंटेंस ट्रांसलेट होके हो जाएगा कि Sita says that she was writing a letter. Next sentence देखते हैं, कुछ ऐसा ही है कि सीता कहती है कि वह एक पत्र लिख रही होगी। तो सीता सेज, यह अभी तक वैसे ही चल रहा है तो इसी तरह चलता रहेगा। बाद में सेंटेंस दिया है जो उसको जोड़ेंगे तो दैट की की जगह पर लगाएंगे। फिर लिखा है सेंटेंस वह एक पत्र लिख रही होगी, तो वह की अंग्रेजी सीता के लिए यूज किया गया, तो वह की अंग्रेजी हम यहाँ लिखेंगे शी, और फिर लिखेंगे विल, इसलिए लगाएंगे क्योंकि यहाँ फ्यूचर की बात की जा रही है, विल होगी का कंडीशन। तो विल लगाने के बाद में ध्यान रखेंगे कि आईएनजी वाले सेंटेंस में हमें एक वर्ड लिखना होता है अपने पास से बी, और बी लिखने के बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिखते हैं। तो यहाँ लिखेंगे बी और उसके बाद ING form writing a letter. तो सेंटेंस हो जाएगा Sita says that she will be writing a letter. तो इस तरह से सेंटेंस ट्रांसलेट हो जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस है रवि कहेगा कि उसकी बहन पढ़ती है। तो रवि कहेगा, अब देखिए पहला वाला सेंटेंस जो है वो फ्यूचर में है और दूसरा वाला सेंटेंस वो प्रेजेंट में है, तो यही सीक्वेंस बदल रहा है टेंसेस का, यही चीज़ आपको ध्यान देनी है बार बार। तो अब पहले वाले वाक्य को आप लिखोगे रवि कहेगा, फ्यूचर में है तो रवि विल से, इस तरह से लिखेंगे। अगर यहाँ पे कोई ऐसा कंडीशन होता जैसे आई होता या वी होता तो शैल लग जाता, लेकिन यहाँ रवि है तो उसके साथ विल लगता है, इसलिए विल लिखेंगे और प्रेजेंट की वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे प्रेजेंट सेक्शन में। तो ये हो जाएगा रवि विल से। फिर दैट का यूज़ करेंगे और बाकी वाले सेंटेंस को वैसे ट्रांसलेट करना है। हिज सिस्टर, उसकी बहन के लिए लिखेंगे हिज सिस्टर, उसके बाद पढ़ती है के लिए लिखेंगे रीड्स, तो वो पढ़ती है, प्रेजेंट का टेंस है इसलिए ऐसे यहाँ पे लिख जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस है कि रवि कहेगा उसकी बहन पढ़ रही थी, तो अब थी की कंडीशन आ गई है, तो यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग का वैसे चलना है रवि विल से, और दैट लगाने के बाद की की अंग्रेजी, फिर लिखेंगे हिज सिस्टर वॉज रीडिंग, उसकी बहन पढ़ रही थी। तो इस तरह सेंटेंस ट्रांसलेट हो जाएगा। अब नेक्स्ट सेंटेंस है रवि विल से, रवि कहेगा दैट उसकी बहन जो है पढ़ेगी, फ्यूचर में अब यहाँ बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हो जाएगा हिज सिस्टर विल रीड, उसकी बहन पढ़ रही होगी। तो यहाँ पे इस तरह सेंटेंस बनेगा। ये बाद वाला सेंटेंस जो है यहाँ पर फ्यूचर का इंडेफिनिट है, ये आपको पहचानना आना चाहिए। अगर आप नहीं आता है इसको पहचानना तो आप वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लें, वहाँ पर आपको इसका वीडियो मिल जाएगा कि कैसे इसे ट्रांसलेट करना है, कैसे पहचानना है, तो वहाँ पे इसको पहचान सकते हो। तो सेंटेंस है रवि कहेगा कि वह उसकी बहन पढ़ रही पढ़ेगी, तो सेंटेंस होगा Ravi will say that his sister will read. तो ये सेंटेंस ऐसे ट्रांसलेट कर देंगे। चलिए अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं कि कुछ चीज़ें ऐसी आपको दिखने वाली जहाँ पर सीक्वेंस कुछ ना कुछ बदलता हुआ दिखाई देगा। बहुत ध्यान से समझने वाली चीज़ है। अब आपके सामने जो सेंटेंस है, सेंटेंस कह रहा है कि उसने कहा कि कुत्ता सड़क पर दौड़ रहा है। बात को बहुत ध्यान समझिएगा, यहाँ आप कुछ कन्फ्यूज़न होगा आपको, तो उस चीज़ को दूर कर सकते हैं आप ध्यान से सुनकर। जहाँ पे नहीं समझ में आएगा वीडियो रिवाइंड करके दोबारा से सुन लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है इस सेक्शन में जो आपको जानना ज़रूरी है ट्रांसलेशन के लेवल पर। जैसे यहाँ सेंटेंस कह रहे हैं उसने कहा कि कुत्ता सड़क पर दौड़ रहा है। ध्यान से देखिए सेंटेंस कह रहा है कि उसने कहा, तो सेंटेंस पास्ट का बन गया। की के बाद जो सबॉर्डिनेट क्लॉज है रहा है, तो ये सेंटेंस बन रहा है प्रेजेंट का कंटिन्यूअस। ध्यान दीजिएगा, ये कह रहा है प्रेजेंट का कंटिन्यूअस और ये कह रहा है पास्ट का इंडेफिनिट। तो सेंटेंस अब हम ट्रांसलेट करना शुरू करें। जब यहाँ पर पास्ट इंडेफिनिट है तो हमने लिखा ही सेड, कहा के लिए वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा देते हैं तो हमने लगा दिया ही सेड, उतना हो गया। की की अंग्रेजी दैट लगा दी हमने। फिर कुत्ता सड़क पर दौड़ रहा है, प्रेजेंट का इंडेफिनिट सेंटेंस है, तो जनरली हमें बनाना यही होगा कि the dog is running on the road. Present indefinite है तो इज़ लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब द डॉग के साथ में और तब सेंटेंस बनाएंगे। लेकिन अब आपको यहाँ पे इज़ नहीं लगाना है, यहाँ पर आपको वॉज लगाना है। अब ऐसा क्यों करना है, इसी कन्फ्यूज़न को दूर कर लीजिए। डायरेक्ट इनडायरेक्ट में आपने ये रूल पढ़ा हुआ है कि जब भी दैट के पहले टेंस अगर पास्ट में दिया होता है तो जो बाद में सेंटेंस है उसका भी टेंस पास्ट में ही रहेगा, भले वो प्रेजेंट टेंस क्यों ना रहा हो पहले तब भी। तो ये रूल यहाँ पे फॉलो करना है। अगर यहाँ पे है दिख रहा है, पहले वाला जो है पास्ट है तो भी है कि अंग्रेजी वाज में आएगी, यानी पास्ट का बना दिया जाएगा उस रूल के अकॉर्डिंग। तो इसी वजह से यहाँ पे बनेगा sentence the dog was running on the road. तो ये सेंटेंस है। नेक्स्ट सेंटेंस ऐसे देखें, बिल्कुल वैसे ही है। मोहन सेड, मोहन ने कहा, पास्ट में देखिए बताया जा रहा, उसके बाद दैट लगाने के बाद में होना चाहिए ही इज़ ऑनेस्ट, लेकिन लिखेंगे हम ही वॉज ऑनेस्ट, क्योंकि इज़ का चेंज इस सेड की वजह से वॉज में कर दिया जाएगा, ऐसा इसलिए। तो इतनी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। लेकिन अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये भी ध्यान रखनी है कि अगर यहाँ पर कहीं भी ये जो प्रेजेंट का सेंटेंस देख रहे हैं पास्ट में बनाया जा रहा, यहाँ पे कहीं भी अगर आपको ऐसा कोई सेंटेंस मिल जाता है जो यूनिवर्सल ट्रुथ है, जो सच्चाई बदल नहीं सकती, जिसे सार्वभौमिक लिखा जाता है किताबों में, तो सार्वभौमिक को आप ऐसा समझ लीजिए जिसे हम बदल नहीं सकते हैं। ऐसी कोई चीज़ जो दुनिया का सत्य हो, जैसे सूरज पूरब से निकलता है तो कभी क्या ऐसा होगा सूरज पश्चिम से निकलता है? नहीं कह सकते आप। तो इसी तरह से पृथ्वी घूमती है तो कभी आप कह सकते घूमती थी? नहीं कह सकते आप। तो जो चीज़ें असत्य नहीं हो सकती हैं, जो चीज़ें कभी बदल नहीं सकती हैं, उन्हें यूनिवर्सल ट्रुथ माना जाता है और उन चीज़ों को हम वैसे ही रखते हैं ट्रेंड्स जैसा वो मौजूद होता है, यानी उसे कभी पास्ट में नहीं बदला जाता। अब सेंटेंस देखिए कुछ नेक्स्ट ऐसे दिया हुआ लिखा है कि उसने कहा कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है। तो सेंटेंस में है ही सेड, उसने कहा, पास्ट की बात कही जा रही तो यहाँ पे लिखेंगे ही सेड। उसके बाद दैट लिखेंगे की के अंग्रेजी के लिए दैट। उसके बाद सूर्य के चक्कर लगाती है, पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती है तो पृथ्वी की अंग्रेजी हो जाएगी द अर्थ. उसके बाद मूव्स राउंड द सन, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, इस तरह सेंटेंस हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सैड होने की वजह से यहाँ पे मूव्स को मूव्ड नहीं किया गया, या फिर हैड मूव्ड, या फिर जो भी पास्ट में बनना चाहिए वो नहीं किया गया। रीज़न ये है क्योंकि ये यूनिवर्सल ट्रूथ है। प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस ऊपर बन रहा था तो प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस को ही यहाँ लिखा गया है, कोई चेंजेस इसमें नहीं किए गए हैं। तो ये सेक्शन यहाँ रखना ध्यान आपको। नेक्स्ट भी ऐसे ही है कि सेंटेंस कुछ इस तरह से है कि he said that the dogs bark at stranger, कि वहाँ पर भी सेंटेंस कह रहा है कुत्ते जो है अजनबियों पर भौंकते हैं, तो ये बात सत्य है, इसको आप बदल नहीं सकते हैं। तो यहाँ पर भी ऐसे ही है, ही सेड उसने कहा, और दैट लगाने के बाद लिखेंगे the dog bark at stranger, तो वह अजनबियों पर कुत्ता जो है भौंकता है। इस तरह से सेंटेंस जो है यहाँ पे लिखा जाएगा। तो आई थिंक आपको चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ रही हैं कि क्या बताने की कोशिश मैं कर रहा हूँ, कैसे आपको सेंटेंस को करना है। तो जो भी आपको चीज़ करनी है सेंटेंस आपको ध्यान रखना है कि इसी तरह से एक के बाद एक सेंटेंस को उसके आधार पर, उसके टेंस के आधार पर ही करना है। मगर जो भी आपने डायरेक्ट इनडायरेक्ट में रूल्स पढ़ रखे हैं उनको भी आपको ध्यान रखना है। तो आप यही चीज़ें यहाँ भी करेंगे। चलिए अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस में ऐसा है कि जब भी कोई सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है, यानी बाद वाला सेंटेंस, और वहाँ पे कोई कंपैरिजन दिखाया गया हो, तो कंपैरिजन में क्या करते हैं कि हम इस तरह से सेंटेंस को ट्रांसलेट करेंगे कि जो दोनों के टेंस हैं उन्हें वैसे ही रखेंगे जैसा वो मौजूद है। तो टेंस उसमें कोई भी हो सकता है, दोनों में कोई चेंजेस नहीं किए जाते हैं। जैसे सपोज आपके सामने एग्जांपल लिखा है, यहाँ पे देख सकते हैं, लिखा है कि मैं उससे जितना प्यार करता हूँ उससे अधिक तुम्हें करता हूँ। तो I love you more than I love him now, तो मैं उससे जितना प्यार करता हूँ उससे अधिक तुमसे करता हूँ। तो दोनों के टेंस जो हैं सेम ही रखे गए। देखिए यहाँ पे करता हूँ प्रेजेंट में कह रहा, करता हूँ प्रेजेंट में कह रहा, दोनों को ही प्रेजेंट इंडेफिनिट बनाया गया है कि I love you more than I love him now, जितना मैं उससे प्यार करता हूँ उतना तुमसे भी करता हूँ, इस तरह का ट्रांसलेट किया गया है। नेक्स्ट सेंटेंस भी वैसे देखिए है कि यहाँ पे प्रेजेंट है, यहाँ पे भी प्रेजेंट है, दोनों को ऐसे बनाया गया। मेरी बहन मुझसे मेरी बहन मुझे मेरे भाई की अपेक्षा अधिक प्यार करती है, तो my sister loves me more than she loves my brother. जितना वो मेरे भाई को प्रेम करती है उससे ज़्यादा मुझे प्रेम करती है। तो इस तरह से यहाँ पे ट्रांसलेशन करना है कि जो टेंस यहाँ मौजूद है कंपैरिजन में आपको वही टेंस रखना है। तो I think चीज़ें आपको क्लियर हो रही हैं कि कैसे कैसे करना है आपको। चलिए अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं कि अगर नेक्स्ट वाला सेंटेंस जो है कहीं पर भी इस तरह का सेंटेंस होगा कि जो आपको पास्ट टेंस में दिखाई दे या जो आपको इस तरीके से दिखाई दे कि उसमें एडवर्ब हो, कोई जो पर्पस दिखाई दे, उसके अंदर उद्देश्य दिखाई दे, तो उसके अकॉर्डिंग आपको चलना है। जैसे तुम कठिन परिश्रम किया करो ताकि किया, कठिन सेंटेंस, तुमने कठिन परिश्रम किया ताकि तुम प्रथम आ सको। सेंटेंस कह रहा है कि you work hard, तुमने कठिन परिश्रम किया क्योंकि तुम प्रथम आ सको, फर्स्ट आ सको, इस चीज़ को प्रूफ करना है, ये चीज़ बतानी है। तो यहाँ पे उद्देश्य बता रहा, दूसरे वाले में जो है पर्पस बता रहा है, उद्देश्य। तो उसमें जो है टेंस जो भी उसका हम रखेंगे बाद वाले का, तो ध्यान हमें ये रखना है कि पहले वाले के अकॉर्डिंग ही रखा जाएगा। तो जैसे सेंटेंस ये है कि कह रहा है कि तुमने कठिन परिश्रम किया, तो you worked hard, तुमने कठिन परिश्रम किया, पास्ट का है, दैट ताकि you might stand first, तुम पास फर्स्ट आ सको। तो फर्स्ट, फर्स्ट आ सको ये शो कर रहा है कि आने वाली बात के लिए, बट ध्यान रखना है कि आपको जो पहले वाला सेंटेंस चल रहा था टेंस वही रखना है। वहाँ पे पास्ट टाइप का चल रहा है तो यहाँ पे देखिए पास्ट ही होगा, मे का जो है माइट कर दिया गया है तो you might stand first, इस तरह से सेंटेंस ट्रांसलेट हो जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस कह रहे हैं कि वह अधिक परिश्रम करता है ताकि वह पास हो सके। तो वह कठिन परिश्रम करता है, ही वर्क्स हार्ड। तो यह बात हम जो है प्रेजेंट के इंडेफिनिट में ही कहेंगे क्योंकि वहाँ सेंटेंस प्रेजेंट का इंडेफिनिट ही कह रहा है। ताकि से हम पहचान जाएंगे ये प्रेजेंट का इंडेफिनिट सेंटेंस है। वह अधिक परिश्रम करता है ताकि वह पास हो सके, तो लिखेंगे he works hard so that he may pass, कि वह पास हो सके। तो दोनों ही सेंटेंस को एक ही टेंस में रखा गया है। इस तरह से आप यहाँ चीज़ें ट्रांसलेट करेंगे। तो I hope कि सभी को आज ये रूल्स क्लियर हुए होंगे। जो भी कंफ्यूजन होगा आप उसे वीडियो को देखकर दोबारा से सॉल्व करेंगे सेंटेंसेस, तो काफ़ी चीज़ें आसान हो जाएंगी। आपके सामने ये जो एक्सरसाइज है, इस एक्सरसाइज को सॉल्व करें। इसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आपको क्वेरी होंगी उसे आप कमेंट बॉक्स में पूछें ताकि आपको अच्छी Practice हो सके, grammar के लेवल को आप अच्छे से समझ सकें। तो एक ऐसे ही नए वीडियो नए लेक्चर के साथ नेक्स्ट ई लर्निंग सेशन में फिर मिलेंगे। लेकिन आज एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए कि 15 अक्टूबर रात 9 बजे से एवरी डे एक स्पेशल क्लास चल रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट जो क्लास है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव क्लास है और आप ही नहीं, इस आपके साथ साथ आपके आसपास जो भी स्कूल के बच्चे हैं, जिस भी फील्ड में वो तैयारी कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, वो भी उसे ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव क्लास है, अगले 3 महीने तक आप उस लाइव क्लास को फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर पाएंगे, उसमें grammar को पढ़ पाएंगे आपके जानने वाले जितने भी लोग हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस मैसेज को स्प्रेड करें। रात नौ बजे एवरी डे मेरे इस चैनल पर आप लाइव रहें, मैं आपको मिलूँगा, जहाँ पे आप अपनी क्वेरीज़ को क्लियर कर सकते हैं, grammar के लेवल को इनिशियली स्टार्टिंग से फिर से आप पढ़ सकते हैं। आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे आप day to day every day पूछ सकते हैं आप रोज़ के रोज़ मुझसे। तो उस लाइव क्लास को मिस ना करें और भी लोगों को बताएं ताकि काफ़ी लोग उसे ज्वाइन कर सकें और सभी को बेनिफिट इसका मिल सके। Okay, so thank you class. आज की क्लास इतनी ही और नेक्स्ट ई लर्निंग सेशन में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep watching ashutoshsir channel.